हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं एक ऐसी सिंपल सी स्ट्रेटजी जिसका रिजल्ट देख के I am damn sure आप बहुत ज्यादा शॉक होने वाले हैं कि भाई कैसे एक सिंपल सी स्ट्रेटजी इतना जबरदस्त रिटर्न बना के दे सकती है। अब ये पूरी वीडियो कैसे रहने वाली है, सबसे पहले इस वीडियो में मैं आपको इसके रूल्स बता दूंगा, इसका लॉजिक बताऊंगा एंड उसके बाद मैं आपको प्रैक्टिकली ट्रेडिंग चार्ट पे लेके जाऊंगा एंड वहां पे मैं आपको थोड़ा सा बैक टेस्टेड डेटा दिखाऊंगा ताकि आपको फुल क्लियर कट समझ आ जाए कि भाई कितनी सिंपल सी स्ट्रेटजी है जो कितना जबरदस्त रिटर्न हमें बना के दे रही है। वेल, ये strategy Heikin Ashi plus Nifty algo का एक कॉम्बिनेशन है। निफ्टी एल्गो के बारे में मैंने पहले भी एक दो वीडियो बनाई थी। वेल, ये बहुत जबरदस्त इंडिकेटर है जो अभी रिसेंटली मार्केट में लॉन्च हुआ है, जो काफी जबरदस्त यहाँ पे पैसा बना के दे रहा है। वेल, हमारी एक टीम का खुद प्रॉपडेस्क ट्रेडिंग फर्म है जहां पे मैंने ये निफ्टी एल्गो के इंडिकेटर के बारे में इंट्रोड्यूस किया था सभी मेरे ट्रेडिंग मेंबर्स को एंड उन सबको भी इतना जबरदस्त लगा था ये इंडिकेटर कि हमने भी अपनी तीन चार स्ट्रेटजी इसी इंडिकेटर के साथ डिप्लॉय कर दी है। एंड इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ because ताकि आप सबकी भी मदद हो जाए कितना जबरदस्त इंडिकेटर है ये। अब ये कंप्लीटली एक directional strategy ही पकड़ता है मार्केट में। एंड अभी सबसे पहले मैं आपको इसके रूल्स बता देता हूँ। वेल, आपको Heikin Ashi and Nifty algo deploy करना है चार्ट पे। अभी जब मैं आपको ट्रेडिंग चार्ट पे लेके जाऊंगा वहां पे मैं आपको दिखा दूंगा कि कैसे आप हाइकिन एशी डिप्लॉय कर सकते हैं एंड कैसे आप निफ्टी एल्गो का एक्सेस ले सकते हैं। इस स्ट्रेटजी की सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसको कोई भी इंडेक्स में ट्रेड कर सकते हैं। वेल, ऑनेस्टली इसको मैंने कोई भी स्टॉक्स में ट्रेड नहीं किया, इसलिए अभी मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। मैंने इस इंडिकेटर के साथ इसको सिर्फ इंडेक्स के साथ रन किया है जो काफी अच्छा रिजल्ट हमें बना के दे रहा है। तो ये ऑप्शन बाइंग में भी वर्क करेगी, ऑप्शन सेलिंग में भी वर्क करेगी एंड फ्यूचर्स में भी वर्क करेगी। अब इस स्ट्रेटजी का ना बहुत ज्यादा सिंपल सा रूल है कि आपको मार्केट की फर्स्ट थ्री ओपनिंग कैंडल्स देखनी है फाइव मिनट्स की। अगर वो ग्रीन कलर की कैंडल है तीनों, प्लस अगर निफ्टी एल्गो ग्रीन कलर का इंडिकेटर है, वहां पे आपको लॉन्ग ट्रेड लेनी है, मतलब वहां पे आपका व्यू रहेगा कि मार्केट ऊपर जाने वाली है। एंड वहीं ऑन the other hand अगर पहली तीन कैंडल फाइव मिनट्स की तीनों रेड कलर की कैंडल है, प्लस जो निफ्टी एल्गो का इंडिकेटर है अगर वो भी रेड कलर का है, then वहां पे आप एक शॉर्ट की ट्रेड लेंगे, मतलब आपका व्यू है कि मार्केट नीचे जाने वाली है। सो, अगर आप यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड लेते हैं तो वहां पे या तो आप कॉल ऑप्शन बाय कर सकते हैं, या आप पुट ऑप्शन सेल कर सकते हैं, या फिर आप फ्यूचर्स को भी बाय कर सकते हैं। एंड अगर आप शॉर्ट ट्रेड लेते हैं then वहां पे आप या तो पुट ऑप्शन बाय कर लीजिए, या कॉल ऑप्शन सेल कर लीजिए, या फ्यूचर्स को सेल कर लीजिए, वो कंप्लीटली आपकी चॉइस है। बस मैंने आपको अलग अलग चीजें बता दी है, बट बेसिक पॉइंट यही है कि यही सेम इंडिकेटर के साथ आप अलग अलग पैरामीटर्स में ट्रेड कर सकते हैं। सो स्टॉप लॉस अब क्या रहने वाला है इस ट्रेड का? वेल, अगर मान लो आप लॉन्ग ट्रेड ले रहे हैं जहां पे आपका व्यू है कि मार्केट ऊपर जाने वाली है, सो जैसे ही एक रेड कलर की कैंडल बनेगी प्लस उसके साथ साथ जो निफ्टी एल्गो का इंडिकेटर है अगर वो भी रेड कलर का हो जाता है, तुरंत आप अपनी वहां पे ट्रेड क्लोज कर देंगे।
और वहीं अगर आपने मान लो शॉर्ट की ट्रेड ली हुई है, आपका व्यू है कि मार्केट फॉल करने वाली है, लेकिन अगर उसमें जैसे ही ये ग्रीन कलर की कैंडल बनती है प्लस निफ्टी एल्गो भी ग्रीन कलर का हो जाता है, तुरंत आप वहां पे अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे। एंड ये पूरे दिन में आपको सिर्फ एक ही ट्रेड लेनी है। सो ये बस सिंपल से रूल्स थे ये स्ट्रेटजी के। अब जिन भी ट्रेडर्स को थोड़ी बहुत भी कंफ्यूजन है कि भाई ये क्या मैं समझा रहा हूं, अब आपको और ज्यादा क्लैरिटी आने वाली है, बिकॉज अब मैं आपको एक बार ट्रेडिंग चार्ट पे लेके जाता हूं, वहां पे मैं आपको लाइव एकदम प्रैक्टिकली बैक टेस्टेड डेटा दिखाता हूं ताकि आपको फुल क्लियर कट समझ आ जाएगा। सो ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पे मैंने बैंक निफ्टी का चार्ट खोल रखा है फाइव मिनट का। वेल कैंडल्स मैंने यहाँ पे हाइकिन आशी ली हुई है, तो ये जो फाइव मिनट का ऑप्शन है उसके राइट हैंड साइड पे ही आपको यहाँ पे कैंडल्स का ऑप्शन मिल जाता है। वेल यूजुअली जो कैंडल्स होती है वो ये वाली कैंडल्स रहती है सेकंड ऑप्शन की, लेकिन यहाँ पे हम हाइकिन आशी लेने वाले हैं। आपको थोड़ा सा नीचे जाके ये आपको हाइकिन आशी का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे बस आप जाइए एंड हाइकिन आशी को क्लिक कर दीजिए। एंड निफ्टी एल्गो अब आप कैसे डालेंगे? वेल ये जो आप रेंज देख रहे हैं ना, रेड कलर की रेंज, ग्रीन कलर की रेंज, यही निफ्टी एल्गो का इंडिकेटर है। इसके बारे में अभी बस मैं दो तीन मिनट में बताने वाला हूँ, बिकॉज ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस होगा, बिकॉज मुझे आपको समझाना पड़ेगा कि कैसे आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड कैसे आपको पूरी डिप्लॉयमेंट करनी है। बस उसके लिए आप सिर्फ दो मिनट रुकिए। अभी पहले मैं आपको बैक टेस्टेड डेटा दिखा देता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको निफ्टी एल्गो के बारे में बता दूं कि कैसे आप इसकी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे बस एक छोटा सा मैं आपको सबसे पहले एग्जांपल दिखा रहा हूँ, ये आप एक ट्रेलर के नाम पे देख सकते हैं। वेल, यहाँ पे जैसा मैंने बताया था रूल्स में कि पहली तीन कैंडल आपको देखनी है फाइव मिनट्स की। अब ये सिक्स्थ ऑफ सितंबर का आप एग्जांपल देखिए, पहली 9:15 वाली कैंडल, 9:20 वाली कैंडल एंड 9:25 वाली कैंडल, ये पहली तीनों कैंडल रेड कलर की बनी है, प्लस जो निफ्टी एल्गो का इंडिकेटर है वो भी रेड कलर का है। इसका मतलब हम शॉर्ट की ट्रेड लेंगे, हमारा व्यू रहेगा कि मार्केट फॉल करेगी। सो 925 वाली जो कैंडल है, वेल इसके एंड पे 930 हो जाता है। सो इसके एग्जैक्टली एंड पे 51,305 पे मार्केट चल रही है एट द मनी. सो 51,300 का या तो आप कॉल ऑप्शन सेल कर दीजिए, या फिर आप 51,300 का पुट ऑप्शन बाय कर लीजिए, या फिर आप फ्यूचर्स को शॉर्ट कर दीजिए। आप कुछ भी कर सकते हैं, बट आपका सिर्फ व्यू है कि मार्केट फॉल करेगी। अब आप इस लेवल पे ट्रेड लेंगे एंड अब देखिए कितना जबरदस्त मूव आपको मिला है मार्केट में, बिकॉज मार्केट कंटिन्यूसली फॉल करती चली गई। एंड अगर पूरे दिन में मार्केट आपको स्टॉप लॉस का मौका ही नहीं आता है, देन एग्जैक्टली 325 पे आप अपनी ट्रेड क्लोज कर सकते हैं। अब इस लेवल पे आपने ट्रेड ली थी एंड इस लेवल से मार्केट पूरा फॉल करती चले गई, आपको 680 पॉइंट्स यहाँ पे कैप्चर करने को मिले हैं सिर्फ एक ट्रेडिंग सेशन में। अब आप यहाँ पे खुद अंदाजा लगा सकते हैं, वेल अगर आप ऑप्शन बाइंग करते हैं कितना जबरदस्त आपको यहाँ पे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलने वाला है। वेल ऑप्शन सेलिंग के लिए भी बहुत जबरदस्त है, बिकॉज आपको काफी ज्यादा डीके मिलेगा जिसमें हम अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। एंड फ्यूचर्स का तो बोलना ही क्या। वेल, ये बस मैंने आपको एक एग्जांपल दिखाया है कि कितना जबरदस्त यहाँ पे पैसा बना नीचे की तरफ। अब ये ना मैं आपको कंटिन्यूसली पीछे लेके जाऊंगा एंड मैं आपको अलग-अलग एग्जांपल दिखाऊंगा ताकि आपको यहाँ पे फुल क्लियर कट समझ आ जाए। सो अब जैसे हम थोड़ा और पीछे चलते हैं एंड ये इसको मैं देखते रहते हैं। फोर्थ ऑफ सितंबर का एग्जांपल है। अब देखिए यहाँ पे पहली कैंडल, दूसरी कैंडल एंड तीसरी कैंडल, तीनों कैंडल यहाँ पे रेड कलर की बनी है, फिर भी हम यहाँ पे ट्रेड नहीं लेंगे बिकॉज निफ्टी एल्गो का जो इंडिकेटर है वो ग्रीन कलर का है। बस यही सिंपल सी चीजें आपको देखनी है, आपको सिर्फ दो चीजें देखनी है।
पहली तीनों कैंडल और निफ्टी एल्गो का कलर सेम होना चाहिए, अगर सेम है तो ही आप ट्रेड लेंगे, वरना नहीं लेंगे। अब अगर आप यहाँ पे ट्रेड ले भी लेते तो आपका यहाँ पे 1125 के आसपास स्टॉप लॉस हिट हो जाता, बट आप उस स्टॉप लॉस से बच गए बिकॉज आपने अपने रूल्स फॉलो किए हैं। वेल, अब ऐसा नहीं है कि आपको ना ये स्ट्रेटजी के साथ रोज ट्रेड मिलेगी, रोज ट्रेड नहीं मिलने वाली, लेकिन जब भी ट्रेड मिलेगी एक्यूरेसी इसकी बहुत ज्यादा बढ़िया रहने वाली है। अब अगला एग्जांपल थर्ड ऑफ सितंबर, देखिए पहली कैंडल ग्रीन कलर, दूसरी कैंडल रेड कलर, तो यहाँ पे पहली और दूसरी कैंडल में अलग अलग कलर है, मतलब मार्केट यहाँ पे श्योर नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे कोई भी ट्रेड नहीं लेंगे। पहली 9:15 की कैंडल ग्रीन, उसके बाद 9:20 ग्रीन, लेकिन 9:30 वाली जो कैंडल है वो रेड कलर की है, इसलिए हम यहाँ पे ट्रेड नहीं करेंगे। अब यहाँ पे एक और एग्जांपल थर्टी ऑफ अगस्त फ्राइडे का दिन, 9:15, 9:20 एंड 9:25 तीनों कैंडल ग्रीन कलर की है, प्लस यहाँ पे निफ्टी एल्गो भी ग्रीन कलर का है, तो इस कैंडल के एंड पे हम ट्रेड लेंगे 51,421 एंड हम अपनी ट्रेड यहाँ पे क्लोज करेंगे एग्जैक्टली 2:30 पे थर्टी ऑफ अगस्त पे, बिकॉज रेड कलर की कैंडल है, प्लस निफ्टी एल्गो भी यहाँ पे रेड कलर का हो चुका है। अब यहाँ पे अगर आप ऑप्शन बाइंग करते ये सिचुएशन में तो आप एकदम ब्रेक इवन में क्लोज होते, लेकिन अगर आप ऑप्शन सेलिंग करते तो आपको थीटा डीके भी बहुत ज्यादा मिलता, बिकॉज पूरा दिन मार्केट उसी रेंज में रही है, तो इसीलिए ऑप्शन सेलिंग में ये एक फायदा आपको और ज्यादा हो जाता है। एंड इसलिए मेरा यही सजेशन रहेगा कि अगर आपके पास छोटी कैपिटल है तो आप ऑप्शन बाइंग के साथ शुरू करिए, लेकिन जैसे जैसे इस इंडिकेटर के साथ आप पैसा कमाते हैं देन धीरे धीरे आप ऑप्शन सेलिंग की तरफ जाइए, बिकॉज वहां पे आप डायरेक्शन पकड़ेंगे तो आपको पैसा है, एंड अगर मार्केट साइडवेज भी हो जाएगी तो भी आपको वहां पे अच्छा पैसा बन सकता है। सो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त का एग्जांपल, 9:15 की कैंडल रेड है लेकिन 9:20 की कैंडल ग्रीन है, तो ऑपोजिट कलर है, इसलिए हम यहाँ पे कोई भी ट्रेड नहीं लेंगे। सो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अगस्त 9:15 वाली कैंडल ग्रीन है, उसके बाद 9:20 वाली कैंडल रेड है, ऑपोजिट कलर है, इसलिए हम ट्रेड नहीं लेंगे। गाइज आई होप आपको ये समझ आ ही रहा होगा कि अगर आप अपने रूल्स फॉलो करते हैं देन बहुत सारे स्टॉप लॉस वाले दिन से भी आप बच जाते हैं, बिकॉज अगर मान लो आप ट्वेंटी सेवेंथ अगस्त को अपना रूल ब्रेक करके ये ट्रेड लेते तो आपका एनीवे स्टॉप लॉस हिट हो ही जाता, इसीलिए रूल्स बस फॉलो करिए एंड डेफिनेटली यहाँ पे अच्छा पैसा बनेगा। अब अगला एग्जांपल ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अगस्त है, एग्जैक्टली थर्ड कैंडल के एंड पे 51,170 में मार्केट थी, आप यहाँ पे ट्रेड लेते एंड वापस से आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया है, लेकिन मार्केट साइडवेज रही जिसकी वजह से ऑप्शन सेलिंग में आपको अच्छा पैसा बन जाता। ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त यहाँ पे पहली 915 की कैंडल ग्रीन है, उसके बाद दूसरी भी ग्रीन है, तीसरी भी ग्रीन है, तो एग्जैक्टली तीसरी कैंडल के एंड पे 50,857 पे आप ट्रेड लेते एंड आप अपनी ट्रेड काटते 50,977 पे। सो अगर मैं आपको पॉइंट वाइज बताऊं तो आपने कितने पॉइंट्स लिए हैं, लगभग 125 पॉइंट्स आपने मार्केट में कैप्चर किए हैं, जिसमें आपको बहुत जबरदस्त पैसा बन जाता। अब गाइज यही सिंपल सी स्ट्रेटजी है। अब इसको तो मैं आपको कितना ही पीछे लेके चलता रहूं एंड मैं उसको बैक टेस्ट करता रहूं, बट बेसिक स्ट्रेटजी का पॉइंट यही है जो अभी मैंने आपको समझा दिया है। आपको सिर्फ दो चीजें देखनी है, मैं बार बार यही बता रहा हूं। पहली तीन कैंडल अगर ग्रीन कलर की है plus Nifty algo green colour का है, लॉन्ग की ट्रेड लीजिए। पहली तीन कैंडल अगर रेड कलर की है plus Nifty algo red colour का है, वहां पे आप शॉर्ट की ट्रेड लीजिए।
इसको आप खुद एक बार बैक टेस्ट करके देखिए, आपको खुद विश्वास होगा कितना जबरदस्त ये रिटर्न बना के दे रही है। एंड मैं कोई इंडिकेटर के बारे में ऐसे ही मजाक में वीडियो कभी नहीं बनाता हूं। ये इंडिकेटर को हम खुद प्रॉपडेस्क ट्रेडिंग के लिए यूज कर रहे हैं एंड इसीलिए मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूं। एंड बहुत सारे ऐसे नए ट्रेडर हैं जिनको नहीं मालूम ऐसे इंडिकेटर्स के बारे में, तो इसलिए एक बार ये इंडिकेटर को जाके देखिए, इसकी इसमें थोड़ा सा स्टडी करिए, डेफिनेटली आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब सबसे पहले ना मैं आपको इस इंडिकेटर के सेटिंग्स के बारे में बताता हूं। सो अब सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आप इसकी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं एंड उसमें आपको अलग-अलग पैरामीटर्स क्या डालने हैं ताकि आपको सिर्फ यही वाला इंडिकेटर वाला ऑप्शन मिल जाए। सो गाइस, मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है निफ्टी एल्गो का, उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको ना कुछ ऐसा डैशबोर्ड खुल जाएगा, उसमें आप लॉग इन कर सकते हैं। आपको सिर्फ अपनी ईमेल आईडी वगैरह डालनी है। It is like really simple process. अब यहाँ पे जाके आप देख सकते हैं ये पूरा इनका डैशबोर्ड बना हुआ है जहाँ पे ये पूरा अपने इंडिकेटर के बारे में भी समझाते हैं। अब जैसे how it works में आप ये ओपन करके देख सकते हैं। वेल, इसी इंडिकेटर में ना बहुत सारे मल्टीपल इंडिकेटर्स होते हैं जिसमें इंडिविजुअल बेसिस पे आप यहाँ पे बहुत जबरदस्त ट्रेड ले सकते हैं। वेल, जो अभी मैंने आपको वीडियो में समझाया है वो सिर्फ निफ्टी एल्गो का एक ही इंडिकेटर है। वैसे बहुत सारे इंडिकेटर है निफ्टी एल्गो के पास। अब देखिए जैसे एल्गो डैशबोर्ड है, उसका take profit and stop loss के बारे में है, ट्रेंड फिल्टर के बारे में है, रिवर्सल इंडिकेटर के बारे में है, ढेर सारे यहाँ पे इंडिकेटर हैं। अब यहाँ पे आपको ना एक बार प्राइसिंग के ऑप्शन पे जाना है एंड इसमें यहाँ पे आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। वेल मंथली सब्सक्रिप्शन ट्रिपल नाइन की है and life time subscription six thousand rupees की है। अब जैसे मान लो मुझे क्वार्टरली लेना है जो वन फाइव डबल नाइन का है। अब इसको मैं बाय नाउ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे मुझे सारी मेरी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, जैसे आ, मेरा फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, उसके बाद मैं कौन सी कंट्री से बिलोंग करता हूँ, मेरा एड्रेस, ये सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो आपको भरनी है। उसके बाद राइट हैंड साइड पे आपको ये ऑप्शन मिल जाता है सब टोटल वन फाइव डबल नाइन, लेकिन आपको इतना पे नहीं करना है बिकॉज आप ये वीडियो देख रहे हैं, आपको ये भी फायदा होने वाला है। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है हैव अ कूपन एंड यहाँ पे आप टाइप कर दीजिए Harshith50। सो जैसे ही आप Harshith50 टाइप कर देंगे एंड अप्लाई कूपन आप क्लिक करेंगे तो अब देखिए राइट हैंड साइड पे जो आपका सोलह सौ रुपए का ये पैकेज था ये आपका सिर्फ आठ सौ रुपए का रह गया है। वेल, मैंने कंपनी से बात कर रखी है एंड अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करेंगे Harshith50, आपको यहाँ पे एकदम फिफ्टी परसेंटेज का डिस्काउंट मिल जाता है। And guys I swear on God, इसमें मैं एक भी रुपया नहीं लेने वाला हूँ। जो फिफ्टी परसेंट ऑफ है मैंने बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट की है कंपनी के साथ एंड उसके बाद ये एग्री हुए हैं फिफ्टी परसेंट का ऑफर देने के लिए जो भी मेरी वीडियो के थ्रू आ रहे हैं। अब गाइस इसमें ना एक और बात है जो आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखनी है, बहुत ही ज्यादा कॉशियस ये चीज सुनिएगा। जब आप यहाँ पे बाय करते हैं ना, आपको अपना लॉगिन आईडी भी डालना पड़ता है। अब बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता कि लॉगिन आईडी ट्रेडिंग व्यू का कहाँ मिलता है। तो अब देखिए जैसे ये ई का ऑप्शन दिख रहा है ना स्क्रीन के लेफ्ट हैंड साइड पर टॉप पे, इसको जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये देखिए मेरा लॉगिन आईडी है ई के why you T H. जब भी आप ट्रेडिंग व्यू पे लॉगिन करते हैं ऐसा एक आपको लॉगिन आईडी मिलता है, आपको एक यूजर आईडी मिलता है, वो आपको डालना पड़ेगा बिकॉज इसी यूजर आईडी पे आपको निफ्टी एल्गो का एक्सेस मिलता है।
अब जैसे ही आप ये डालेंगे ना, सिर्फ कुछ ही मिनटों में आपको यहाँ पे इंडिकेटर का ऑप्शन आप क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपको इनवाइट ओनली का ऑप्शन आ जाएगा। सो जिन भी लोगों ने निफ्टी एल्गो परचेज नहीं किया हुआ उनको सिर्फ कम्युनिटी तक का ही ऑप्शन आता है, इनवाइट ओनली का ऑप्शन नहीं आता। लेकिन जिन्होंने भी परचेज किया हुआ है उनको इनवाइट ओनली का ऑप्शन आता है। तो उस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको निफ्टी एल्गो का ऑप्शन मिल जाता है। एंड अब इसको जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे ढेर सारे इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पे मैंने सिर्फ एक ही इंडिकेटर लिया है जिसके बेसिस पे मैं वीडियो बना रहा हूँ, जिसका नाम है शो ट्रेंड क्लाउड, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत सारे इंडिकेटर है, वो आप खुद एक बार ओपन करके देखिए, आपको ढेर सारी चीजें मिल जाती हैं जो बहुत ज्यादा जेन्युइनली काफी यूजफुल है। एंड अगर निफ्टी एल्गो के बारे में भी आपको और ज्यादा डाउट है देन इनका मैं एक व्हाट्सएप नंबर भी मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आपको जो भी डाउट है, जैसा भी डाउट है, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, उनको आप व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं। एंड उनकी टीम बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिव है, वो तुरंत आपका जो भी डाउट है उसको सॉल्व कर देंगे। अब गाइज यही था सिंपल सी स्ट्रैटेजी के बारे में। वेल, बस कैसे सिंपल सी हमने चीजें यूज की हाइकिन आशी और ये निफ्टी एल्गो का प्लेटफॉर्म एंड दोनों को कंबाइन करके कितनी जबरदस्त स्ट्रैटेजी हमने निकाल दी। अब निफ्टी एल्गो की ऐसे बहुत सारे इंडिकेटर हैं एंड अलग-अलग इंडिकेटर के साथ मैं देखूंगा कि अलग-अलग हम क्या ऐसे कॉम्बिनेशन बना सकते हैं जिसमें हम एक बहुत जबरदस्त स्ट्रैटेजी निकाल दें, सो दैट उसकी भी मैं वीडियो बना दूंगा ताकि आप सबको भी उसके बारे में पता चल जाए एंड उसको फिर आप ट्रेड करना शुरू कर दें। सो इस स्ट्रैटेजी के बारे में अगर आपको कोई भी डाउट है बेझिझक मुझे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I will be more than happy to answer all your queries. So यही था इस वीडियो के बारे में। Thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.